की राजधानी दिल्ली में Blue Planet Solution द्वारा आज गिनीज वर्ड रिकॉर्ड बनाया गया है यहाँ 4 लाख किलो वेस्ट मेटेरियल पेपर दिल्ली के 350 स्कूलों के तक्रिवन 3.5 लाख बच्चों उनके अध्यापकों और प्रिंस्पल द्वारा इकठा किया गया इसके बाद रिसाइक्लिंग करके इन वेस्ट मेटेरियल से कुर्सी मेज वा अन्य जरूरत की सामान बनाये जाएंगे Blue Planet Solution कंपनी पर्यावरण के लिए काम करती है और इसी से संबंधित Blue Company ने इस पहल की शुरुवात की है जहां रिसाइक्लिंग के लिए 24 घंटों में बच्चों और इसकोर प्रसाशन के द्वारा इतनी बड़ी मात्रा में वेस्ट पेपर का इकठा किया गया है Blue Planet के माध्यम से एक बड़ा रिकॉर्ड जो है वो तोड़ा गया है एक चार लाख से ज़ादा बजन के जो बेस्ट है पेपर बेस्ट है उसको रिसाइक्ल करने का काम किया गया है बातचीत करते हैं सर कैसे आप लोगों नहीं किया क्या आइडिया था प्रेवर्ण संदक्षन को लेकर एक बड़ा युगताना आपते हैं सर ब्लू प्लैनेट इंवार्मेंटल सॉल्यूशन एक इंवार्मेंटल सॉल्यूशन कंपनी है और हमारा मानना था कि बिना फ्यूचर जनरेशन को एजुकेट किये बिना क्लाइमेट चेंज की प्राब्लम सौल नहीं हो सकती तो उसके लिए हमने एक इंगेजमेंट प्रिंस्पल्स और बच्चे इंट्रेस्टेड हुए और इंट्रेस्ट होने पर धेर सारा पाटिसिपेशन किया चाहे वो सौ ग्राम पेपर लाए हो या दस किलो लाए हो बट सभी के कॉंट्रिबूशन से आज इंडिया के पास उनका अपना रिकॉर्ड है बाच्षित करे आज है कि खाय पेपर ओंगर कोर्बस अहीं प्रिया कॉल्क है वहल्स को डिल बी रू Pennsylvania of तो इस इस सम्थिंगे प्राओट इसेट वर्सेट विए तो इस प्राइब करने के लिए तो निश्य तोर पर यगर हम बात करें तो चार लाक सैंतर सजार नौसो पचेटर जो केजी जो कागज है उसको रिसाइकल करने का काम किया गया है यह तक का सबसे बड़ा रिकॉर्ट है जिसको ग्रीन बुक अब बर्ड रिकॉर्ड में दर्च किया गया है यानि कि जो तमाम पेपर पेस्ट है वो दिली नहीं पूरे देश भर के अलग-अलग इसकूल के बच्चों से आया और उसको एक जगे पर रिसाइकल किया गया और रिसाइकल करने के बाद एक बड़ा दर्च किया है सोगी चराग के साथ के समून मिश्रा जिग 24-7